नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ में श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं prime tv. यूपी में योगी सरकार के साढ़े चार साल पूरे हो गए हैं। साढ़े चार साल पूरे होने पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। वहीं योगी सरकार विकास उत्सव मना रही है। सत्रह सितंबर से सात अक्टूबर तक विकास उत्सव मनाया जाएगा। सीएम योगी ने साढ़े चार साल की उपलब्धियाँ गिनाई, साथ ही साढ़े चार साल का रिपोर्ट कार्ड भी पेश किया है। खबर लखनऊ से है, जहाँ आज योगी सरकार के साढ़े चार साल पूरे होने जा रहे हैं, जहाँ उसके उपलक्ष्य में प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। यूपी में योगी सरकार के जो साढ़े चार साल पूरे हो गए हैं, उसके चलते प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। वहीं योगी सरकार विकास उत्सव मना रही है। सत्रह सितंबर से सात अक्टूबर तक विकास उत्सव मनाया जाएगा। सीएम योगी ने साढ़े चार साल की उपलब्धियाँ गिनाई हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, साथ ही साढ़े चार साल का रिपोर्ट कार्ड भी पेश किया है। उन्होंने विकास पुस्तिका भी का लोकार्पण भी किया है। इसके इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ न्यूज रूम से हमारे संवाददाता गौरव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो गौरव, क्या कुछ लेखा जोखा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेश किया गया है?
देखिए श्वेता, मैं आपको बताऊँ, जिस तरह से सरकार जब सत्ता में आई थी उसके बाद से लगातार साल दर साल सरकार अपने मंत्रियों के माध्यम से, अपने विभागों के माध्यम से सरकार की उपलब्धियों का बखान करती नजर आई है। जो भी लेखा जोखा रहा है इन साढ़े चार साल में, उसका भी आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा लोक भवन में लेखा जोखा पेश किया गया। अब लेखा जोखा की बात करें तो विकास पुस्तिका का विमोचन भी किया गया है। इनके मंत्री जो है आपके वहाँ पर सारे मौजूद हैं, बाईस मंत्री वहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा भी अन्य मंत्रियों को जिम्मेदारी दी गई है कि विकास पुस्तिका के साथ जिलों में जाएं, पत्रक के साथ जिलों में जाएं और सरकार की उपलब्धियों का लेखा जोखा पेश करें। बाकी अगर लेखा जोखा की बात करें तो योगी आदित्यनाथ की सरकार में योगी आदित्यनाथ द्वारा इस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये बताया गया है कि जिस तरह की परियोजनाएं उत्तर प्रदेश में हमारे सरकार में लागू की गई, चाहे वो आवास परियोजना हो, चाहे वो मेट्रो रेल परियोजना हो, चाहे वो सड़क परियोजना हो या, या बांध परियोजना हो, सबका बेहतर तरीके से क्रियान्वयन सरकार द्वारा किया जा रहा है।
हाँ जी गौरव, जिस तरीके से अभी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है, उसमें कौन-कौन से मंत्रीगण वहां मौजूद रहे?
देखिए, मैं आपको बता दूं, इस कॉन्फ्रेंस में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अलावा उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, उप मुख्यमंत्री दिनेश कुमार शर्मा के अलावा नगर विकास मंत्री आशुतोष टंडन, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह के अलावा लगभग लगभग बाईस से पच्चीस कैबिनेट मंत्री इस बैठक में यानी लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल रहे।
जी, आज जैसे कि साढ़े चार साल योगी आदित्यनाथ के पूरे होने जा रहे हैं, उसमें कई उपलब्धियाँ उन्होंने अपनी गिनाई हैं। सीएम योगी के संबोधन में क्या कुछ खास रहा?
देखिए, अगर संबोधन की बात करें तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने साफ तौर पे कहा है कि माफिया राज पे हमने नकेल कसी है। लगभग लगभग अठारह सौ छियासठ करोड़ की जो अवैध संपत्ति उनके द्वारा अर्जित की गई थी माफिया राज के द्वारा, उसको वापस लिया गया है। इसके अलावा कई बांध परियोजनाएं जैसे आपका गोंडा बांध हो गया, जबरार बांध हो गया, पहुज बांध हो गया, कई जो बांध परियोजनाएं जो लगभग छियालीस वर्षों से यानी लंबित पड़ी हुई थी, उन परियोजनाओं को सरकार द्वारा चालू कराया गया, उनको ठीक किया गया है। इसके अलावा अगर आवास की बात करें तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि 2007 से 2016 तक जो आवास परियोजनाएं चल रही थी उसमें भी जो अगर मायावती सरकार की बात करें तो 13 लाख आवास बनाए गए थे, अखिलेश सरकार की बात करें तो 17 लाख आवास बनाए गए थे, और वही अगर योगी सरकार की बात करें तो लगभग लगभग बयालीस लाख आवास जो है उत्तर प्रदेश में बनाए गए हैं।
जिस तरीके से बोला जा रहा है कि उन्होंने योगी सरकार ने अपने साढ़े चार साल पूरे होने पर विकास पुस्तिका का एक विमोचन किया है, तो उस विकास पुस्तिका में क्या विशेष बिंदु उसमें रहे?
तो विकास पुस्तिका की बात करें तो योगी सरकार ने अपने मंत्रालय के हिसाब से विचार बिंदु इसमें रखे हैं कि हमने क्या-क्या काम किया है। अगर किसानों के लिए बात करें तो उन्होंने बताया है इस विकास पुस्तिका के माध्यम से कि हमने साढ़े चार साल में अस्सी लाख किसानों का लगभग लगभग छत्तीस हज़ार करोड़ का ऋण जो माफ़ किया है। इसके अलावा एक लाख चवालीस लाख लगभग एक लाख चवालीस हज़ार यानी लाख जो है आपका जो करोड़ रुपए रहे हैं वो उसका किसानों का जो है आपका खाद्यान्न खरीद है या गन्ना गन्ना मूल्य का भुगतान है वो सरकार द्वारा किया गया है। इसके अलावा जो आवास की बात है उसको बताया गया है एक लाख छत्तीस हज़ार उज्ज्वला कनेक्शन जो है वो बांटे गए हैं महिलाओं के लिए, उसकी बात की गई है। इसके अलावा कई तरह की जो पेंशन है वो सरकार द्वारा जो आप कन्याओं के विवाह के लिए या जो नवजात शिशु के लिए जो व्यवस्थाएं बनाई गई हैं या योजनाएं चलाई गई हैं उनके बेहतर क्रियान्वयन की बात कही गई है। सिंचाई परियोजना हो, चाहे एयरपोर्ट की बात हो या देश के यानी उत्तर प्रदेश के दस महानगरों में मेट्रो परियोजना की बात हो, इन सारी यानी बातों का लेखा जोखा इस विकास पुस्तिका की बात के माध्यम से किया गया है। और ख़ास तौर पे जो टैगलाइन इस विकास पुस्तिका की रखी गई है कि कि विकास की लहर गांव-गांव शहर शहर, और जो सबका साथ और सबका विकास जो केंद्र सरकार से लेकर उत्तर प्रदेश सरकार का नारा रहा है उसमें दो बातें और जोड़ी गई हैं कि सबका साथ सबका विश्वास और सबका विश्वास और सबका प्रयास, ये चार बातें उसमें जोड़ी गई हैं।
जी, जैसा कि कहा जा रहा है कि जैसे योगी सरकार के साढ़े चार साल पूरे होने जा रहे हैं, वहीं योगी सरकार कहीं विकास उत्सव मना रही है जो सत्रह सितंबर से सात अक्टूबर तक विकास उत्सव मनाया जाएगा। इस विकास उत्सव के दौरान क्या कुछ किया जाएगा?
देखिए, जब से सरकार सत्ता में आई है योगी सरकार, तब से हम देख रहे हैं कि लगातार जो एक माहौल है उत्सव का माहौल प्रदेश में बना है, चाहे वो निवेश की बात हो, इन्वेस्टर समिट की हम बात करें, और चाहे आपका चौरी चौरा महोत्सव की बात करें, अमृत महोत्सव की बात करें या अयोध्या में दीप दीपावली की बात करें, लगातार उत्सव के माध्यम से जनता में एक उत्साह का माहौल फूकती रही है, उत्साह का माहौल बनाती रही है। इसी कड़ी में मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सत्रह सितंबर को जन्मदिन होता है, उससे लेकर सात अक्टूबर तक एक विकास उत्सव मनाया जा रहा है, जिसमें विकास उत्सव में इनके मंत्री जिले जिले में जाएंगे और पत्रक के माध्यम से जनता से अपनी उपलब्धियां साझा करते नजर आएंगे।
जी, जैसे क्या 2022 में विधानसभा चुनाव में साढ़े तीन सौ सीट से योगी आगे निकल गए हैं, क्या ऐसा भी कुछ निकल सकते हैं, क्या ऐसा भी कुछ उन्होंने एक अपने भाषण में, अपने संबोधन में कहा है?
नहीं, सरगर्मियां तो विधानसभा चुनाव की तेज हो चुकी हैं, सभी दल अपने अपनी बातें कर रहे हैं। ओबीसी कह रहे हैं हम सौ सीट पर लड़ेंगे, हमारी पार्टी बोल रही है हम बिजली मुफ्त देंगे और हम भी जो है सारी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। अखिलेश बोलते हैं कि हम चार सौ सीटों पर आएंगे। अब वही बात है, सत्ता पे काबिज है भारतीय जनता पार्टी, तो योगी आदित्यनाथ द्वारा अपनी साढ़े चार साल की उपलब्धियों के माध्यम से, अपनी विकास परक योजनाओं के माध्यम से ये बात कहा गया है कि लगभग लगभग विधानसभा चुनाव में भाजपा, भारतीय जनता पार्टी साढ़े तीन सौ सीटों से ज़्यादा सीटों पर जीतेगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया गौरव हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। सरकार के साढ़े चार साल पूरे होने जा रहे हैं, जिसके चलते आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपनी उपलब्धियों को गिनाया है और साथ ही उन्होंने कहा कि जैसे वही आ, साल पूरे होने पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वहीं योगी सरकार विकास उत्सव भी मना रही है, जो 17 सितंबर से 7 अक्टूबर तक विकास उत्सव मनाया जाएगा। सीएम योगी ने साढ़े चार साल की उपलब्धियां गिनाई और साथ ही साढ़े चार साल का रिपोर्ट कार्ड भी आज उन्होंने पेश किया है। देश दुनिया की और खबरों के साथ बने रहिए हमारे साथ prime tv पर।